मसीह में प्रिय भाई और बहनों, आप सभी को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की। Beautiful bible stories में आप सभी का स्वागत है। प्रियो, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे विनाश का पुत्र छः सौ छियासठ की मुहर और रैप्चर तथा क्लेश और महाक्लेश, इन सबको विस्तार पूर्वक देखेंगे और एक एक कड़ियों को जोड़ते हुए समझेंगे कि आने वाले समय में क्या-क्या होगा, क्योंकि इसे जानना हर एक मसीहों को जरूरी है। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि हमें अच्छे से समझ में आ जाए। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज बहुत से लोग इस विषमता के साथ सोच विचार कर रहे हैं कि रैप्चर पहले होगा या विनाश का पुत्र पहले आएगा। आइए पवित्र शास्त्र बाइबल से देखेंगे और समझेंगे। मत्ती उसका 24 अध्याय। प्रियो, प्रभु यीशु अपने चेलों को अंत के समय के बारे में बहुत कुछ संकेतों के द्वारा समझाते हैं कि अंत के समय में दुनिया में क्या-क्या होगा। आप इस अध्याय को आराम से ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा, परंतु आज हम लोग क्लेश के बारे में देखेंगे और उसे विस्तार पूर्वक समझेंगे। मत्ती 24 के 15 में, इसलिए जब तुम उस उजाड़ने वाली घृणित वस्तु को, जिसकी चर्चा दानिय्येल भविष्यद्वक्ता के द्वारा हुई थी, पवित्र स्थान में खड़ी हुई देखो, तब जो यहूदिया में हो वह पहाड़ों पर भाग जाए, जो छत पर हो वह अपने घर में से सामान लेने को न उतरे, और जो खेत में हो वह अपना कपड़ा लेने को पीछे ना लौटे। इन आयतों को पढ़ने पर हमें कुछ ऐसी चीज़ों का संकेत प्रभु यीशु मसीह दे रहे हैं जिसकी चर्चा दानिय्येल भविष्यद्वक्ता ने किया है कि एक ऐसी उजाड़ने वाली घृणित वस्तु जब पवित्र स्थान में खड़ी हो जाएगी तब बहुत ही भयानक विपत्तियों का सामना करना पड़ेगा। अर्थात एक ऐसी मुसीबत कि लोग जिस जगह पर हैं बस वो अपने अपने प्राण को वहीं से बचाकर भाग जा रहे हैं। आइए समझते हैं वे घृणित वस्तु आखिर क्या है जिसके बारे में पहले से भविष्यवाणी किया गया है। दानिय्येल नौ के सत्ताईस में, वह प्रधान एक सप्ताह के लिए बहुतों के संग दृढ़ वाचा बांधेगा, परंतु आधे ही सप्ताह के बीतने पर वह मेल बलि और अन्न बलि को बंद करेगा और कंगूरे पर उजाड़ने वाली घृणित वस्तुएं दिखाई देंगी, और निश्चय ही ठनी हुई बात के समाप्त होने तक परमेश्वर का क्रोध उजाड़ने वाले पर पड़ा रहेगा। अंत के समय में एक ऐसा शासक राजगद्दी पर विराजमान हो जाएगा जो मसीह विरोधी होगा, जो इज़राइल के साथ सात वर्षों की एक वाचा को बांधेगा, लेकिन साढ़े तीन साल में ही उस शासक द्वारा वाचा को तोड़ दिया जाएगा। और शासक के द्वारा जो उसने शांति की वाचा बांधी थी, अब उसका असली रूप सबके सामने निकलकर आ जाएगा और वह उजाड़ने वाली घृणित वस्तु को पवित्र स्थान में स्थापित करेगा। पहला थिस्सलुनीकियों चार का तेरह से सत्रह।
हे भाइयों, हम नहीं चाहते कि तुम उनके विषय में जो सोते हैं अज्ञानी रहो। ऐसा ना हो कि तुम दूसरों के समान शोक करो जिन्हें आशा नहीं, क्योंकि यदि हम विश्वास करते हैं कि यीशु मरा और जी भी उठा, तो वैसे ही परमेश्वर उन्हें भी जो यीशु में सो गए हैं उसी के साथ ले आएगा। क्योंकि हम प्रभु के वचन के अनुसार तुमसे ये कहते हैं कि हम जो जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे, सोए हुओं से कभी आगे ना बढ़ेंगे। क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे। तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिले, और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे। इन आयतों के द्वारा पौलुस हमें एक संकेत देते हैं कि हम दूसरों के समान सोते ना रहें, परंतु हमें इसके बारे में ज्ञान होना जरूरी है। पद 16 में, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, तब उस समय ललकार और प्रधान दूत जो स्वर्ग में है उसका शब्द सुनाई देगा तथा साथ में परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी। हम जानते हैं कि परमेश्वर भी स्वर्ग में है, इसलिए उनकी तुरही भी स्वर्ग में फूकी जाएगी। तब जो मसीह में मरे हैं, अर्थात जितने भी वर्ष हो गए हो, जितने लोग भी मसीह यीशु के नाम से शहीद हुए हैं, वे पहले जी उठेंगे। तब बाद में जितने लोग जिंदा बचे हुए होंगे, प्रभु यीशु के विश्वासी जो सच में विश्वासी हैं, वे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे कि हवा में प्रभु से, और इसी रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे और उनसे मिल सकेंगे। अब आइए इन्हीं आयतों से मिलता हुआ एक और आयत को देखें। पहला कुरिन्थियों पंद्रह बावन से चौवन। देखो, मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ, हम नहीं सोएंगे, परंतु सब बदल जाएंगे और यह क्षण भर में पलक मारते ही अंतिम तुरही फूंकते ही होगा, क्योंकि तुरही फूकी जाएगी और मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएंगे और हम बाद और हम बदल जाएंगे। क्योंकि अवश्य है कि यह नाशवान देह अमरता को पहन ले, और जब यह नाशवान अविनाश को पहन लेगा और यह मरणहार अमरता को पहन लेगा, तब वह वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा, जय ने मृत्यु को निगल लिया। प्रियो, इन वचनों के द्वारा हमने समझ लिया है कि परमेश्वर के लोग जो जागृत हैं, अपने यीशु के आने के इंतज़ार में हैं, अर्थात यीशु की सच्ची कलीसिया, उनका मेघारोहण अर्थात बादलों पर उठाया जाना होगा। अब सवाल यह उठता है कि ये सब कब होगा? हमारा और आपका बादलों पर उठाया जाना या यीशु का गुप्त तरीके से आना कब होगा? इस बात की जानकारी सिर्फ हम ही नहीं बल्कि यीशु के चेले भी जानना चाहते थे। अब बहुत से लोग अपनी चारों तरफ की घटनाओं से अंदाज़ा लगा रहे हैं कि शायद 2024 में ही कलीसिया का उठाया जाना होगा, परंतु यीशु ने साफ-साफ कहा है मत्ती 24 के 36 में, उस दिन और उस घड़ी के विषय में कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूत और न पुत्र, परंतु केवल पिता।
इसलिए यदि कोई ये कहे कि 2024 या 2025 या कोई इस डेट पर प्रभु यीशु आ जाएंगे तो तुरंत विश्वास नहीं करना है। हाँ, ये हो भी सकता है और नहीं भी, क्योंकि हमारे चारों तरफ में जो घटनाएं घटित हो रही है, लड़ाई झगड़े, महामारियां, भूकंप, जाति जाति पर चढ़ाई, राज्य राज्य पर चढ़ाई, परमेश्वर के लोगों को सताए जाना, इस बात से अंदाजा लगाया जा रहा है कि अब यीशु का आगमन निकट है। हाँ प्रियो, यीशु का आगमन अब निकट है, परंतु यीशु ने इन सब संकेतों के बाद एक बात जरूर बोलते हैं। मत्ती 24 के 6 में, तुम लड़ाइयों और लड़ाइयों की चर्चा सुनोगे तो घबरा ना जाना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परंतु उस समय अंत ना होगा। मत्ती 24 अध्याय को और भी ज़्यादा ध्यान से पढ़ने पर यीशु के आगमन की जानकारी हमें दो तरीके से मिल रही है। इसी आयत में पद 27 में, क्योंकि जैसे बिजली पूर्व से निकलकर पश्चिम तक चमकती है, वैसे ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा। तथा पद 29 में, उन दिनों के क्लेश के तुरंत बाद सूर्य अंधियारा हो जाएगा और चंद्रमा का प्रकाश जाता रहेगा और तारे आकाश से गिर पड़ेंगे और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी। तब मनुष्य के पुत्र का चिन्ह आकाश में दिखाई देगा और तब पृथ्वी के सब कुलों के लोग छाती पीटेंगे और मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ और ऐश्वर्य के साथ आकाश के बादलों पर आते देखेंगे। वह तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने दूतों को भेजेगा और वे आकाश के इस छोर से उस छोर तक चारों दिशाओं से उसके चुने हुओं को इकट्ठा करेंगे। पद 27 और पद 29 दोनों में ही यीशु के आगमन की जानकारी मिलती है, लेकिन दोनों में अंतर है। एक में लिखा है कि यीशु का आना बिजली की चमक जैसा होगा, जैसे बिजली पूर्व से पश्चिम तुरंत जाती है। और पद 29 में यीशु का आगमन हरेक कुल के लोग देखेंगे और छाती पीटेंगे। प्रियो, हमने अभी बहुत सी आयतों के द्वारा यह पता लगा लिया है कि किन किन घटनाओं के बाद यीशु का आगमन होगा तथा किन किन तरीकों से होगा। पहला तरीका, यीशु का आगमन एक गुप्त रीति से होगा, जिसमें यीशु अपनी कलीसिया अर्थात वैसे लोग जो यीशु के लिए अपने को तैयार किए होंगे और रात दिन प्रार्थना, उपवास, वचनों में पवित्रताई के साथ जीवन बिता रहे होंगे, उन्हें इस बात की जानकारी है कि यीशु कभी भी आ जाएंगे और अपने गुनाहों से पश्चाताप कर लिया है और उन्होंने अपनी मशालों को जलाए रखा है। वे सब यीशु के आगमन पर बादलों पर उठा लिए जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिले तथा जितने लोग इन सब अधर्म के घटनाओं के दौरान प्रभु यीशु के नाम में मारे गए होंगे या स्वयं भी अपनी मृत्यु से मरे होंगे, और जब तक वे जिंदा थे, उन्होंने यीशु पर विश्वास किया था, वे तो जीवित बादलों में जीने वालों से पहले उठा लिए जाएंगे, क्योंकि जीवित लोगों से पहले मरे हुए जी उठेंगे। परंतु इस आगमन के होने से पहले एक विशेष घटना इस दुनिया में घट जाएगी, उसी के बाद ही ये सब होगा। आइए देखते हैं दूसरा थिस्सलुनीकियों दो के तीन से चार में, किसी रीति से किसी के धोखे में ना आना, क्योंकि वह दिन ना आएगा जब तक धर्म का त्याग ना हो ले और वह पाप का पुरुष अर्थात विनाश का पुत्र प्रकट ना हो, जो विरोध करता है और हर एक से जो ईश्वर या पूज्य कहलाता है अपने आप को बड़ा ठहराता है, यहाँ तक कि वह परमेश्वर के मंदिर में बैठकर अपने आप को ईश्वर ठहराता है। यीशु का गुप्त रीति से आगमन के पहले विनाश का पुत्र या एक ऐसा शासक इस संसार में आ जाएगा जो मसीह विरोधी होगा। और यही बात यीशु भी मत्ती 24 के 15 से 26 के बीच में एक उजाड़ने वाली घटना के बारे में जिक्र कर रहे हैं। इस विनाश के पुत्र के आ जाने पर अधर्म अपनी चरम सीमा पर होगी। लोगों के बीच बहुत से ऐसे चिन्ह और चमत्कार दिखाए जाएंगे कि लोग बहक जाएंगे और उस पर विश्वास करने लगेंगे। अधर्म इतना बढ़ जाएगा कि बहुतों का प्यार जो यीशु मसीह के प्रति था वो ठंडा पड़ जाएगा। बहुत से लोग जो पिछले थे, अर्थात जिन्होंने यीशु पर विश्वास नहीं किया था, वे आगे आ जाएंगे और कुछ लोग जो विश्वासी थे वे पीछे चले जाएंगे। परंतु याद रखें, यहाँ पर सभी की बात नहीं होती है। बहुत से लोग, मतलब सब नहीं पर ज़्यादा लोग। विनाश का शासक सात वर्ष का वाचा या कहे तो उसकी गद्दी सात साल की होगी। उसी दौरान वो बहुत से नियमों को निकाल देगा, जिसके बारे में हम लोग बाद की वीडियो में विस्तार से देखेंगे। तब प्रियो, इसी दौरान ही कभी भी या विनाश के पुत्र के आने के कुछ समय बाद ही या तुरंत ही गुप्त रीति से कलीसिया का उठाया जाना हो जाएगा। तब उस समय दो लोग खेतों में काम कर रहे होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। कहने का तात्पर्य यह है, ऐसे विश्वासी जो यीशु पर विश्वास करके अभी से ही यीशु के आगमन के लिए तैयार हैं, वे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे और दूसरे लोग, इन लोगों में भी दो तरीके के लोग बच जाएंगे। पहला, जो विश्वासी हैं परंतु उन्होंने यीशु के आगमन के लिए अपने को तैयार नहीं किया था, उन्हें एक मौका और दिया जाएगा, परंतु वह मौका बहुत ही भयानक होगा, जिसकी चर्चा हम अपनी अगली वीडियो में विस्तार से करेंगे ताकि इसे समझने में आसानी हो सके। उस मौके के दौरान ही छह सौ छियासठ का समय भी आ जाएगा, जिन्हें लेना सबके लिए ज़रूरी होगा और जो नहीं लेगा उसके साथ किसी प्रकार का लेन देन नहीं हो पाएगा। फिर कैसे विश्वास से बिना कुछ खरीदे कितने दिन तक रह पाएंगे? उसी समय ही पशु अर्थात शैतान की पूजा भी कराई जाएगी। जो विश्वासी नहीं करेंगे उन्हें तलवार से मार दिया जाएगा। बहुत ही सतावट आ जाएगी उस समय।
जिसे सहकर या मरकर जो विश्वासी यीशु के लिए शहीद होंगे, उनकी आत्माएँ स्वर्ग में परमेश्वर के सिंहासन के पास होगी, जिसके बारे में बाद में देखेंगे। तथा वे भी लोग जो छूट जाएँगे, जो यीशु को मानते ही नहीं थे, अर्थात अन्य जाति लोग। विनाश के शासक द्वारा साढ़े तीन साल के बाद ही उसका असली रूप सारी दुनिया के सामने होगा। उसी के शासनकाल के दौरान परमेश्वर के मंदिर में घृणित वस्तु को स्थापित किया जाएगा और भी बहुत कुछ जिसके बारे में इस दुनिया में भयंकर तबाही का मंजर हो जाएगा। ऐसा युद्ध या एक ऐसी तबाही जिसमें लोगों को मारा जाएगा। गर्भवती स्त्रियाँ भागकर अपने प्राणों को बचा नहीं पा रही होंगी। इसलिए लिखा है कि जो जहाँ पर हो वहाँ से भाग जाए, पीछे लौट कर ना आए, बस लोग जहाँ तहां अपने प्राण बचा रहे होंगे। ऐसा क्लेश होगा जिसके बारे में लिखा है कि इसके पहले कभी नहीं हुआ और ना कभी होगा। प्रियो, उन क्लेशों की अवधि भी घटाई जाएगी, क्योंकि उस दौरान भी जो विश्वासी इस दुनिया में छूट गए थे या परमेश्वर के चुने हुए लोग, उनके कारण इस क्लेश की अवधि या समय को जो थोड़ा और बढ़ना था उसे कम किया जाएगा, जिससे चुने हुए बचाए जा सके। मत्ती के 24 के 22 में, यदि वे दिन घटाए ना जाते तो कोई प्राणी ना बचता, परंतु चुने हुए के कारण वे दिन घटाए जाएँगे। तो प्रियो, हमने अब तक जान लिया कि यीशु का आगमन दो तरीके से होना है तथा विनाश के पुत्र के बाद क्या होगा और उसके आने के बाद यीशु का आगमन कैसे होगा। आज हमें न्यूज़ में सुनने को मिल रहा है कि ऐसे बहुत से नियम निकल रहे हैं जिसके द्वारा आप और हम अच्छे से समझ रहे हैं कि अब उस मसीह विरोधी शासक का दिन अब बहुत ही करीब आ गया है। हर दिन कुछ ना कुछ बातें लगातार हमें न्यूज़ के दौरान बताया जा रहा है, तो हमें जागृत अब रहना है, क्योंकि जिस प्रकार से हमने कुछ समय पहले नोटबंदी की खबर अचानक सुना था, क्या पता इस न्यूज़ की खबर भी अचानक से सुने कि कुछ नियमों में बदलाव किया गया है या फिर इस विषय पर काम चल रहा हो, बस उसका प्रकट होना कभी भी हो जाए। इसलिए प्रियो, अपने को तैयार करिए पहले ही आगमन में जाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर छूटने के बाद बड़ी विपत्तियाँ आने वाली हैं। मरकुस तेरह के तैंतीस में, देखो, जागते और प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वह समय कब आ जाएगा। यह उस मनुष्य की सी दशा है जो परदेश जाते समय अपना घर छोड़ जाए और अपने दासों को अधिकार दे और हर एक को उसका काम बता दे और द्वारपाल को जागते रहने की आज्ञा दे। इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा, साँझ को या आधी रात को या मुर्गी के बांग देने के समय या भोर को।
ऐसा ना हो कि वह अचानक आकर तुम्हें सोते पाए। विनाश का पुत्र या शासक, उसके कार्य क्या-क्या होंगे, उसके दौरान क्या-क्या नियम होंगे, तथा यीशु के बादलों पर दिखाई देने के बाद यीशु के प्रकोप के बारे में कि कैसे-कैसे लोग यीशु के प्रकोप के कटोरे से दुनिया में खलबली मच जाएगी, इसे मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगी। तो प्रियो, इस वीडियो को अब मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ अपने अगली वीडियो में। मेरी अगली वीडियो जो इसी से संबंधित होगा वो कल शाम को आ जाएगी, तो इसके वाले भाग को भी आप ज़रूर देखिए। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।